एक बार की बात है, त्रिपक्षीय संघर्ष के युग में तीन शक्तिशाली राजवंश, प्रतिहार, राष्ट्रकूट और Pala Empire एक दूसरे से टकरे। इस महायुद्ध ने दक्षिण एशियाई इतिहास को संवारा। आठवीं सदी में प्रतिहार राजवंश ने उत्तर भारत में अपनी उच्चता स्थापित की। उनके धैर्यवान सैन्य और प्रशासनिक कौशलता ने उन्हें विस्तार करने और प्रतिस्पर्धी राज्यों के खिलाफ उभरने में मदद की। वही समय दक्षिण भारत में के राष्ट्रकूट राजवंश ने खुद को बड़ा बना दिया। उनकी राजधानी जगती की विशालकाय वास्तुकला की प्रसिद्धि थी। पूर्वी भारत में Pala Empire ने बौद्ध चित्रकला और सांस्कृतिक समृद्धि के एक प्रमुख केंद्र के रूप में उभरा। उनके प्रायोजन से नालंदा विश्वविद्यालय महत्वपूर्ण था। त्रिभागी संघर्ष के समय में ये तीन राजवंश एक दूसरे के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे थे, जिससे क्षेत्रीय संघर्ष और राजसत्ता में परिवर्तन हुआ। त्रिपक्षीय संघर्ष ने राजवंशों को कमजोर किया, लेकिन इससे सांस्कृतिक आदान प्रदान और भारतीय धरोहर को बढ़ावा मिला।